चलिए आज हम parda biriyani बनाएंगे, जिसे हम पोटली बिरयानी भी बोलते हैं। इसे आपने रेस्टोरेंट में या बाहर ज़रूर खाया होगा, बट घर में बनाने की हिम्मत नहीं हुई होगी, क्योंकि दिखने में काफ़ी टिपिकल लगता है, काफ़ी डिफ़िकल्ट लगता है। बट ऐसा है नहीं, बस थोड़ा पेशेंस की ज़रूरत होती है और बहुत आसानी से बन जाता है। तो चलिए फटाफट रेसिपी शुरू करते हैं। तो मैंने पुलाव वाले या बिरयानी राइस लिए हैं और उससे मैंने धुल लिया है और उसके बाद इसे 10 मिनट के लिए पानी में भिगा के रख दिया था। सिर्फ इसे 7 से 10 मिनट ही रखना है, उससे ज़्यादा नहीं रखना है भिगा करके। फिर हम इसे गर्म पानी में डाल देंगे। उसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक और जिससे चावल की सफ़ेदी बनी रहे इसके लिए हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नींबू का रस। और इसे डाल करके हमें इसे उबालना है और इसे हम खुले में ही उबालेंगे, मीन्स इसे ढक के नहीं उबालना है। बस जब तक ये 70 टू 80% कुक होता है उतना ही हमें चावल को उबालना है और ये फटाक से 2-3 मिनट में हो जाएगा आराम से। जब 70-80% चावल कुक हो जाए तो हम इसे निकाल लेंगे, पानी ड्रेन आउट कर देंगे जिससे इसकी कुकिंग स्टॉप हो जाए। फिर मैंने इसमें बहुत सारी वेजिटेबल्स डाली हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। मैंने लिया है फूल गोभी, बीन्स, मटर, शिमला मिर्च, गाजर, पनीर और सोया बड़ी और उबले हुए थोड़े से आलू। इसके अलावा आप जो भी सब्ज़ी चाहिए वो ले सकते हैं, इसमें जो भी माइनस करना वो माइनस कर सकते हैं। फिर मैंने 3 मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक कट कर लिया है। इसमें से आधे प्याज को हमें फ्राई करना है, तो उसके लिए मैंने सरसों का तेल गरम कर लिया है और उसमें हम आधे से थोड़ा सा ज़्यादा प्याज को फ्राई कर लेंगे। जब तक ये थोड़े से क्रंची ब्राउनिश नहीं हो जाते तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। जब ये ऐसे कलर में आने लगे, इसका कलर थोड़ा सा ब्राउनिश होने लगेगा तो हम प्याज को निकाल लेंगे। बस उससे ज़्यादा हम पकाएंगे तो प्याज जल जाएंगे। फिर मैंने तेल को कम कर दिया है और उसमें हम पनीर को फ्राई कर लेंगे। पनीर को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, सिर्फ इसकी बाउंड्रीज में रेडनेस आने लगे तब तक हमें इसे फ्राई करना है। आप देख सकते हैं पनीर रेड होने लगे है एक एक साइड से। फिर हम इसे निकाल लेंगे। और अभी ऑयल थोड़ा कम हो गया है तो मैंने थोड़ा सा और ऑयल डाल दिया है इसमें। थोड़ा सा ऑयल गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे जीरा। आधे चम्मच मैंने जीरा लिया है। जीरा तड़कने लगेगा तो इसमें हम डाल देंगे कुछ खड़े मसाले। आपके पास जो भी खड़े मसाले हैं आप वो सब ले सकते हैं। मैंने इसमें डाल दिया तेज़ पत्ता। जब ये थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे सारे ही खड़े मसाले। बस आपको ध्यान रखना है कि जब आप इलायची लेंगे तो इलायची, बड़ी इलायची और छोटी इलायची दोनों को ही कूट के थोड़ा सा डालिएगा जिससे वो खुल जाए। जब मसाले थोड़े से फ्राई हो गए तो उसमें मैंने डाल दिया बारीक कटे हुए हरे मिर्च और अदरक लहसुन को मैंने दरदरा कूट करके डाल दिया है इसमें।
आप चाहे तो इससे लहसुन स्किप कर सकते हैं, अगर आप लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो उसे हटा सकते हैं, प्याज भी नहीं फ्राई करिए, चलेगा। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है करी पत्ता। ये टोटली ऑप्शनल है, आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप अगर डालना चाहें तो डालें, वरना इसे स्किप कर सकते हैं। फिर मैंने इसमें डाल दिया है बारीक कटे हुए प्याज, और प्याज को भी हमें बस ट्रांसलूसेंट होने तक फ्राई करना है, ज़्यादा इसे पकाना नहीं है। जब प्याज ट्रांसलूसेंट होने लगेंगे तो इसमें मैंने डाल दिया है टमाटर। आप चाहें तो टमाटर की प्योरी डाल सकते हैं, मैंने टमाटर खड़े डाले हैं, मतलब उसे बारीक काट के डाले हैं। उसमें डाल दिया है टेस्ट अकॉर्डिंग नमक, और उसे हम एक बार ढक करके पका लेंगे जब तक टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाते। दो मिनट के लिए हम इसे ढक के पकाएंगे। उसके बाद हम ढक्कन खोल करके इसे थोड़ा सा मैश करते हुए टमाटर को फिर से चला लेंगे, जिससे ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं और मतलब थोड़ा मैश हो जाए तो ग्रेवी थोड़ी सी बन जाएगी थिक। अगर आपको ज़्यादा थिक ग्रेवी चाहिए तो आप इसे इसका पेस्ट बना के डालिए। फिर इसमें मैंने डाल दिया हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और जो भी सब्जियां ली थी मैंने वो सारी डाल दी हैं इसमें। आप इसमें से जो सब्ज़ी चाहें वो उसे हटा सकते हैं, कुछ और ऐड करना चाहें तो वो आप ऐड कर सकते हैं। ये टोटली आपके टेस्ट पर, आपके ऑप्शंस पर डिपेंड करता है कि आप इसमें क्या डालेंगे। बाकी टेस्ट इससे बहुत अच्छा आना है। एक बार आप सब्ज़ी को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे हम ढक करके रख देंगे जिससे सब्ज़ी सॉफ्ट हो जाए। तब तक हम इसका डो लगा लेते हैं जो हमें पर्दा बनाना है। उसके लिए मैंने दो कप आटा ले लिया है, गेहूं का आटा लिया है मैंने। फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा दही। मैंने दो चम्मच दही लिया था, उसमें थोड़ा सा पानी करके डाल दिया। उसमें हम डालेंगे आधा चम्मच नमक और एक बड़ा चम्मच तेल और इसे हम गूँथ लेंगे। नॉर्मल पानी से हम गूँथ लेंगे इसे, रूम टेम्परेचर के पानी से। आप चाहें तो आटे की जगह मैदा भी ले सकते हैं, बट मैंने इसमें गेहूं का आटा लिया है। इसे हम अच्छे से गूँथ लेंगे और इसको रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पर। बस इतना ध्यान रखना है कि जो हम रेगुलर आटा लगाते हैं रोटी के लिए, उससे थोड़ा सा लूज़ आटा लगाना है। सब्जी भी सॉफ्ट हो रही हैं और हम इसे खोल के देख लेते हैं एक बार। काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं सब्जियां। एक बार हम इसे चला लेंगे। मैंने इसमें पहले से उबले हुए आलू नहीं डाले थे क्योंकि वो ऑलरेडी पके हुए थे, तो इसीलिए हम इसे बाद में डाल देंगे। और ऊपर से मैंने चार से पाँच बड़े चम्मच दही ले लिए हैं और दही को हम डाल करके मिक्स कर देंगे। दही को डालने के तुरंत बाद हमें मिक्स करना है, वरना दही फटने लगेंगे। और अगर आपको थोड़ा सा इसमें ग्रेवी चाहिए तो आप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं, बस पानी ज़्यादा नहीं ऐड करना है। दो से तीन चम्मच पानी ऐड करिएगा, वरना बहुत पतली ग्रेवी बन जाएगी। फिर इसमें मैंने डाला है शाही बिरयानी मसाला, दो चम्मच शाही बिरयानी मसाला डाला है। आप इसकी जगह, अगर आपके पास शाही बिरयानी मसाला नहीं है तो आप इसकी जगह एक चम्मच गरम मसाला डाल सकते हैं, बिल्कुल वैसा ही टेस्ट आएगा। बस हम इसे डाल करके चला देंगे एक बार और हम फिर से इसे ढक करके पकाएंगे तीन से चार मिनट के लिए।
और सब्ज़ी अप्रॉक्स पक गई है, सभी सब्जियां सॉफ्ट हो गई हैं, सभी कुक हो गई हैं अच्छे से, सारे मसाले मिल चुके हैं अच्छे से। और मैंने इस सब्ज़ी को थोड़ा सा सूखा रखा है। अगर आपको ग्रेवी वाली बनानी है तो जैसा कि मैंने बोला दो तीन चम्मच आप इसमें पानी डाल सकते हैं और उसे फिर से कुक कर लीजिए। सब्ज़ी को हम निकाल लेते हैं। फिर मैंने जो आटा गूँथ के रखा था उससे हम बड़ी सी रोटी बना लेंगे। ना रोटी बहुत पतली रखनी है और ना ही बहुत मोटी रखनी है। बस हम इसे फोल्ड करेंगे और जिस पैन में हमें बनाना है उसमें हम रख देंगे। पैन में रोटी को रखने से पहले उसमें हम ऑयल डाल देंगे, थोड़ा ज़्यादा ऑयल डालेंगे और अच्छे से चारों तरफ पैन में घुमा देंगे ऑयल को। फिर उसके बाद हम इसे फोल्ड किए हुए रोटी रखेंगे। आपको फोल्ड करके ही रखना है, वरना रोटी एक जगह से दूसरी जगह खींचने में वो फट सकती है। रखने के बाद हम उसे अच्छे से प्रेस करके उसका, उसे पैन का शेप दे देंगे, अच्छे से प्रेस करेंगे। बस ध्यान रखिएगा कि रोटी फटे नहीं। देखिए अच्छे से मैंने इसे दबा दिया है, मतलब अच्छे से धीरे धीरे से प्रेस करके इसको पैन का शेप दे दिया है। अभी हमें लेयरिंग करनी है, तो उसके लिए मैंने सबसे पहले थोड़ा सा ऑयल लगाया है। आप इसकी जगह घी का यूज़ कर सकते हैं, घी से और अच्छा टेस्ट आएगा। बट अगर घी नहीं यूज़ कर रहे हैं तो उसकी जगह सरसों का तेल ही लगाइएगा, और कोई तेल लगाएंगे तो वो अच्छा टेस्ट नहीं आता है उससे। ऑयल की लेयर लगाने के बाद हम इसमें चावल लगा देंगे। और याद है हमने सिर्फ सेवेंटी टू एटी परसेंट चावल को कुक किया था, वो जो बाकी के बीस तीस परसेंट चावल हैं वो दम में पकेंगे। फिर जो हमने इसमें प्याज को फ्राई करके लगाया था, रखा था, उसे हम लगा देंगे और उसके ऊपर धनिया पत्ती की लेयर डाल देंगे। धनिया पत्ती से इसमें बहुत अच्छे अरोमा आता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो इसे स्किप मत करिएगा। बस फिर से हम थोड़ा सा चावल डालेंगे और उसमें हम डाल देंगे जो हमने ग्रेवी सब्जी बना के रखी थी वो डाल देंगे। अगर आपने सब्ज़ी को ग्रेवी वाली बनाई है, ज़्यादा ग्रेवी है उसमें, तो इसमें बहुत नीचे मत डालिएगा, वरना वो उसका जो पानी है वो नीचे चला जाएगा और रोटी सॉफ्ट हो जाएगी वहाँ से। नीचे हम एक लेयर लगा देंगे सब्ज़ी की, और मेरी सब्ज़ी काफ़ी सूखी है इसीलिए मैंने अच्छे से लगा दिया है। अगर थोड़ी सी आपकी ग्रेवी वाली सब्ज़ी है तो थोड़ा सा कम लगाइएगा नीचे वाली लेयर में। फिर से हम इसमें राइस की लेयरिंग कर देंगे और उसके बाद हम फिर से वही प्याज डालेंगे। आप चाहें तो इसे एक लेयर में बना सकते हैं, मैंने इसे डबल लेयर की बनाई है। बस हमें फिर से उसी सेम प्रोसेस को रिपीट करना है। पहले प्याज डालना है, फिर धनिया पत्ती डालनी है और फिर हम इसमें डालेंगे कलर। कलर मैंने जो फूड कलर होता है, ऑरेंज फूड कलर को मैंने थोड़ी देर पानी में डाल के रख दिया था और उसे हम थोड़ा सा डाल देंगे। आप इसकी जगह केसर को भिगा के रख सकते हैं और केसर वाला पानी डाल सकते हैं, और अगर नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, ना कलर और ना ही केसर के पानी, दोनों की ज़रूरत नहीं है। फिर मैंने इसमें सब्ज़ी लगा दी है, थोड़े से पनीर के टुकड़े डाल दिए थे मैंने। आप चाहें तो पनीर को सब्ज़ी उतारने से पहले ग्रेवी में ही डाल सकते हैं, बट मैंने पनीर अलग से लगाया है।
फिर से हम इसमें एक राइस के लेयर लगा देंगे और फिर से हम इसमें प्याज लगाएंगे, जो भुनी हुई प्याज हमने ली थी वो लगाएंगे, धनिया पत्ती डालेंगे। और इससे पहले वाले प्रोसेस में आप चाहें तो घी डाल सकते हैं, बट फिर से मैंने फूड कलर थोड़ा सा डाल दिया है, थोड़ा सा इसे स्प्रिंकल कर दिया है। इससे क्या होगा ना कि राइस दो कलर में होंगे, एक वाइट कलर में और एक ऑरेंज कलर में, तो वो दिखने में बहुत अच्छा लगेगा। कलर को डालने के बाद हम इसमें फिर से डालेंगे थोड़े से पनीर के टुकड़े और पनीर लगाने के बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़े से घी। घी मैंने फाइनल स्टेप में ही डाला है, मैंने तीन चम्मच घी डाला है इसमें और इसे हम चारों तरफ से घुमा के डाल देंगे जिससे वो नीचे तक एब्जॉर्ब हो जाए और राइस थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे। बस मैंने थोड़ा सा राइस और स्प्रिंकल कर दिया है। उसके ऊपर से हम एक पतली रोटी और बना के रख देंगे। बहुत पतली नहीं बनानी है, जैसे पहले बनाया था वैसे ही, बस थोड़ी छोटी बनानी है। और उसमें हम पानी लगा देंगे। ये रोटी हमने इसलिए बनाई है क्योंकि हमारा आटा स्ट्रेची नहीं है, क्योंकि हमने गेहूं का आटा लिया है। अगर मैदा लेते तो थोड़ा स्ट्रेचेबल होता और उसे हम खींच के लगा सकते थे, बट अगर हम गेहूं के आटे को खींचेंगे तो वो फट जाएगी। हमें बहुत ही टाइट सी पोटली बनानी है, बस एकदम मत खींच दीजिएगा कि वो पोटली फट जाए। इससे क्या होगा, अगर हम टाइट पोटली बनाएंगे तो दम बहुत अच्छा बनेगा और बहुत ही टेस्टी बिरयानी बनेगी। अच्छे से टाइटली हम पैक कर देंगे, चारों तरफ से प्रेस कर करके पैक कर देंगे जिससे ये कहीं से खुले नहीं। और इसे हम मीडियम फ्लेम पे फिर से फ्राई कर मतलब रख देंगे पकने के लिए। और इसे हमें कम से कम पाँच से सात मिनट तक के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाना है। हाई फ्लेम मत करिएगा वरना जल जाएंगी। लो करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा और उसमें भी अच्छे नहीं बनेंगे, तो मीडियम फ्लेम पे हमें पाँच से सात मिनट। फिर हमें इसे पलटने के लिए ध्यान रखना है कि एक पैन लगाएंगे, पैन में ऊपर हम ऑयल लगा देंगे, मीन्स जिधर हमें पलटना है उधर साइड से ऑयल लगा देंगे और उसके ऊपर रख करके ऐसे फ्लिप कर देंगे। आसानी से बिना फटे हुए पोटली आराम से पलट जाएगी। और उस साइड से हम फिर से सात से आठ मिनट के लिए पका लेंगे इसे। और आप चाहें तो ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा दें या तो घी लगा दें या स्किप कर सकते हैं। फिर हम उसी पैन से इसे ढक करके सात से आठ मिनट के लिए पका लेंगे। मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे, थोड़ा सा घुमा करके पका लेंगे जिससे चारों तरफ से नीचे से रोटी पक जाए। और सात से आठ मिनट के बाद हम इसे उठा लेंगे और इसे एक बड़े बर्तन में निकाल देंगे। अभी मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कि कितने अच्छे से बिरयानी बनी है और जो हमारा ट्वेंटी थर्टी परसेंट राइस था वो भी अच्छे से पक पक गया है, कुक हो गया है। और आप ऊपर से रोटी की लेयर देख सकते हैं कितनी अच्छी सी क्रिस्पी सी बनी हुई है। काटने से पता चल रहा है कि काफ़ी अच्छे से क्रैक्स आ रहे हैं इसमें। तो हम इसे कट कर लेंगे, थोड़ा रब करके कट करेंगे तो ये आसानी से कट जाएगा, वरना इसमें क्रैक्स आ जाएंगे और ये टूट जाएगा।
देखिए, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल, बिल्कुल होटल स्टाइल बन के तैयार है हमारी पोटली बिरयानी या तो parda biryani, आप जो भी बोलें। एक बार हम इसे मिक्स करेंगे और इसके साथ ना रायते की ज़रूरत है और ना ही सालन की ज़रूरत है। बस इसे हम सलाद के साथ नींबू निचोड़ करके खाएंगे। बहुत ही अच्छी सी एकदम परफेक्ट बिरयानी बनके तैयार है। एक बार आप ट्राई ज़रूर करिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो Please वीडियो को Like करिएगा, चैनल को Subscribe करिएगा और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में वीडियो को Share करिएगा। Thank you so much for watching. हम एक नई वीडियो में फिर से मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye.